नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। MS Dhoni की वजह से कई खिलाड़ियों का करियर चमका है। MS Dhoni के होने की वजह से टीम इंडिया को बहुत फायदा मिलता है, चाहे वो कप्तानी में कोहली को मिलता हो या फिर गेंदबाजों को। MS Dhoni ने हमेशा अपने अनुभव को खिलाड़ियों में बांटा है। MS Dhoni के कारण Kuldeep Yadav को गेंदबाजी में खूब फायदा मिलता है, क्योंकि विकेट के पीछे धोनी रहते हैं और वो हमेशा उन्हें गाइड करते थे। ये बात खुद Kuldeep Yadav भी मानते हैं। Kuldeep Yadav ने टाइम्स ऑफ इंडिया को इंटरव्यू दिया, जिसमें उनसे पूछा गया कि क्या धोनी के नहीं होने का असर उनकी गेंदबाजी पर पड़ा है, क्योंकि माही कीपिंग के वक्त विकेट के पीछे से हमेशा ही Kuldeep Yadav को गाइड किया करते थे। इसका जवाब देते हुए Kuldeep Yadav ने कहा कि धोनी हमेशा मुझे गाइड किया करते थे, क्योंकि विकेट कीपर हमेशा ही गेंदबाज का सबसे अच्छा जज और दोस्त होता है। उनके पास काफी ज्यादा अनुभव था और धोनी को इस बात का आइडिया था कि क्रीज पर मौजूद बल्लेबाज किस तरह से खेलेगा। Kuldeep Yadav ने आगे कहा कि सब कुछ टीम वर्क होता है, लेकिन साल 2019 World Cup के बाद माही भाई के नहीं खेलने की वजह से मुझे किसी के सामने कुछ साबित करने की जरूरत नहीं पड़ी। मुझे ये कहने की जरूरत नहीं है कि क्या मैं धोनी पर निर्भर था। अब मैं आगे अपनी गेंदबाजी को और बेहतर करने की कोशिश कर सकता हूं और जैसा कि मैंने कहा कि ये एक टीम वर्क है, यानी Kuldeep Yadav साफ तौर पर यह कहना चाह रहे थे कि वो धोनी पर निर्भर नहीं है। आपको बता दें, पिछले साल वनडे वर्ल्ड कप खत्म होने के बाद Kuldeep Yadav ने सिर्फ 3 T20 match खेले और 4 विकेट अपने नाम किए। इस दौरान उनका औसत लगभग में 14 का रहा, जबकि उनका इकॉनमी रेट 10 के पार था। वहीं 8 वनडे मैचों में विश्व कप के बाद इस 25 साल के गेंदबाज ने सिर्फ 10 विकेट ही चटकाए। इस दौरान उनका औसत लगभग 49 का रहा, जबकि इकॉनमी रेट 6.11 का रहा। इस खबर में बस इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।